कि मैं आप से कुछ सब्ता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्पून है हेल्थ एक्सपर्ट की माने तो कोरोना वायरस की संक्रमन साइक्ल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत अहम है अगर ये 21 दिन नहीं समले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा अगर ये 21 दिन नहीं समले तो कई परिवार हमेशा हमयासर के लिए तबाह हो जाएगे और मैं ये बात एक प्रधान मन्ति के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये 21 दिनों के लिए भूल जाएगे गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे साथियों आज के फैसले ने देश व्यापी लॉकडाउन ने आपके घर के दरवाजे पर एक लक्षमन रेखा खीच दी है आपको ये याद रखना है कि घर से बाहर पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम आपका सिर्फ एक कदम कोरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है आपको ये याद रखना है कि कई बार कोरोना से संक्रमित व्यक्ती शुरुवात में बिलकुल स्वस्थ लगता है वो संक्रमित है इसका पता ही नहीं चलता और इसलिए एहतियात बरतिये अपने घरों में रहिए वैसे जो लोग घर में है वो सोचल मीडिया पर नए नए तरीकों से बहुत इनोवेटिव तरीके से इस बात को बता रहे हैं एक बैनर जो मुझे भी पसंद आया मैं आपको भी यह बहुत कम शब्दों मैं संदेश दिखाना चाहता हूँ कोरोना यानि कोई रोड पर ना निकल ले कोरोना यानि कोई रोड पर ना निकले साथियों एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि आज अगर किसी व्यक्ति में कोरोना वाइरस पहुंचता है तो उसके सरीर में इसके लक्षन दिखने में कई कई दिन लग जाते हैं इस दोरान वो जाने अंजाने हर उस व्यक्ति को संकर्मित कर देता है जो उसके संपर्क में आता है World Health Organization की रिपोर्ट बताती है कि इस महामारी से संकर्मित एक व्यक्ति सुनिए एक व्यक्ति सिर्व हपते दस दिन में सेंकडों लोगों तक इस बेमारी को पहुँचा सकता है यानि ये आँख की तरह तेजी से फैलता है World Health Organization का ही एक और आँखड़ा बहुत महत्वपूर्ण है साथ्योद दुनिया में कोरोना वाइरस से संकर्मित व्यक्तियों की संख्या को पहले एक लाग तक पहुँचने में 67 देज, 67 दिन लग गए थे यानि एक लाग तक पहुँचने में 67 दिन उसके बाद सिर्फ 11 दिन में